पंजाब में कैंसर ट्रेन चल गई है और बाकी देश भी कोई बहुत पीछे नहीं है। कैंसर जितना दिखाई दे रहा है उससे दस गुना हो गया है, हर तीसरे घर में पहुँच गया है, लेकिन अभी तक ज़्यादातर सब क्लिनिकल स्टेज में है या अनडायग्नोज्ड है। कुछ ही सालों में कैंसर इतना ज़्यादा नज़र आएगा जितना आज डायबिटीज़ नज़र आता है। फ़र्क यह है कि डायबिटीज़ जैसे तैसे मैनेज हो जाता है, कैंसर तिल तिल करके मारता है। और ये सबको हो रहा है, किसानों को पेस्टिसाइड छिड़कने से, मजदूरों को गुटखा खाने से और शहरी लोगों को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स और ऑक्सीजन की कमी की वजह से। तो इस गंभीर मुद्दे पे हम कुछ ठोस बात करना चाहते हैं। तीन हिस्सों में करेंगे। पहले बात करेंगे कि कैंसर क्या होता है, क्यों होता है, क्यों बढ़ रहा है। दूसरे हिस्से में बात करेंगे कि जो इसके प्रचलित इलाज हैं उनका क्या हाल है, और तीसरे हिस्से में कि इससे कैसे अपने आप को बचाएं। लेकिन एक बार फिर वही गुजारिश, फिर वही चेतावनी जो मैंने हार्ट अटैक वाली सीरीज़ में दी थी कि ये ज़रा टेक्निकल, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड वीडियो है, तो इसे अगर देखें तो पूरा देखें, पूरे ध्यान से देखें, कैजुअली नहीं, चाय पीते हुए नहीं, गुटखा खाते हुए नहीं। तो आइए समझने की कोशिश करते हैं कि कैंसर क्या होता है। हमारे शरीर में करीब एक ट्रिलियन ह्यूमन सेल्स होती हैं। एक ट्रिलियन का मतलब होता है एक लाख करोड़, और ये शरीर के अलग-अलग हिस्सों में होती हैं, इनकी अलग-अलग फंक्शनलिटी होती है। जैसे आँख की सेल देखने का काम करती है, कान की सेल सुनने का काम करती है, दिमाग की सेल सोचने का काम करती है। तो क्या होता है कि हर सेल पे एक नियंत्रण रहता है कि किस सेल को कितना मल्टीप्लाई करना है। अब पूरा शरीर आँख नहीं हो सकता है, पूरा शरीर कान नहीं हो सकता है, इसलिए उन पे कंट्रोल रहता है कि कोई सेल ज़रूरत से ज़्यादा मल्टीप्लाई ना करे। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे डीएनए में डिफेक्ट आ जाता है और डिफेक्ट आने से सेल फंक्शनलिटी भी लूज़ कर जाती है और उस पर यह कंट्रोल कि कितना मल्टीप्लाई करे वो ख़त्म हो जाता है और सेल बेलगाम तरीके से मल्टीप्लाई करने लगती है। इस सिचुएशन को कहते हैं कैंसर। और ये होता रहता है। कहते हैं कि हर आदमी को दिन में कई दफ़ा कैंसर होता है, लेकिन हमारे शरीर में एक कंट्रोल मैकेनिज़्म होता है। वो कंट्रोल मैकेनिज़्म ठीक से काम करता रहे तो जब भी कोई सेल बागी होती है, जब भी कोई सेल बेतरतीब मल्टीप्लाई करने लगती है, तो बाकी बॉडी उस पर कंट्रोल कर लेती है और फिर उस सेल की ग्रोथ को वहीं रोक दिया जाता है। कैंसर को हमें ज़्यादा गहराई से समझने के लिए एक टेक्निकल कंसेप्ट को समझना ज़रूरी है, जिसको कहते हैं बारबर्ग्स इफेक्ट। ऑटो बारबर्ग एक साइंटिस्ट हुए हैं पिछली सदी के, जिन्होंने 100 साल पहले करीब एक कंसेप्ट दिया था जिसको बारबर्ग इफेक्ट कहते हैं। और ये नॉर्मल सेल और कैंसर सेल के एनर्जी प्रोडक्शन को कंपेयर करता है।
तो हमारे शरीर की जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है ये ग्लूकोज से पूरी होती है और ग्लूकोज को बर्न होने के दो रास्ते होते हैं। एक जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है और इसमें कंप्लीट बर्न होने के बाद CO2 बनती है और 36 एटीपी एनर्जी जनरेट होती है। और दूसरा रास्ता ये है जो ऑक्सीजन की एब्सेंस में होता है और ग्लूकोज लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट होता है और उसमें सिर्फ दो एटीपी जनरेट होती हैं। तो दूसरे रास्ते में हालांकि बहुत कम एनर्जी बनती है, लेकिन दूसरा जो रास्ता है वो बहुत फास्ट है, पहले रास्ते से करीब 50 गुना 100 गुना ज़्यादा फास्ट है। तो कैंसर सेल्स ये दूसरा रास्ता चुनती हैं, यानी कि वो अपनी एनर्जी रिक्वायरमेंट के लिए ऑक्सीजन को यूज़ नहीं करती हैं। तो ये एक मेन फ़र्क है, ये बात हमें समझनी चाहिए कि कैंसर सेल को ऑक्सीजन नहीं चाहिए, लेकिन उनको ग्लूकोज बहुत ज़्यादा चाहिए। तो आ, कैंसर बढ़ने के लिए तीन सिचुएशंस की ज़रूरत होती है। पहली कि कोई ट्रिगर हो जो हमारे डीएनए में थोड़ी गड़बड़ी ला दे। दूसरी आ, कि जो हमारी बॉडी का कंट्रोल मैकेनिज्म हो वो थोड़ा इधर उधर हो जाए। और तीसरी कि एक ऐसा वातावरण हो जो कैंसर सेल्स के फेवर में हो। अनफॉर्चुनेटली अभी ये तीनों सिचुएशन बहुत ज़्यादा बनी हुई हैं। ये जो ट्रिगर की बात है तो ये दो ट्रिगर बहुत स्ट्रांग हो गए हैं ख़ासतौर से शहरों में। एक ट्रिगर है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स का। हमारे घर में, हमारे आसपास बहुत सारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, बहुत सारे रेडिएशन हो गए हैं, ख़ासतौर से सेल फोन से, इलेक्ट्रिकल वायरिंग से, वाईफाई से, इन सारी चीज़ों से। और दूसरा है केमिकल ट्रिगर, जो मेनली पेस्टिसाइड से होता है, पेंट से होता है, प्लास्टिक से होता है। और पेस्टिसाइड जो रात में हम लगाते हैं गुड नाइट या ऑल आउट, उसमें बहुत ख़तरनाक है। और ऐसा ही ख़तरनाक पेस्टिसाइड अब सब्जियों और फलों में है। तो अभी ट्रिगर बहुत स्ट्रांग हो गया है। और अगर हम कंट्रोल मैकेनिज़्म की बात करें तो हमारा शरीर लगातार वो कंट्रोल मैकेनिज़्म खो रहा है। एक कंसेप्ट है जो मैं कई वीडियो में बता बात करता हूँ उसकी, माइक्रोबायोटा। हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे जर्म्स होते हैं। ये जर्म्स दो काम करते हैं। पहला ये कि हमारी ह्यूमन सेल्स पे लगाम लगा के रखते हैं कि कोई सेल बेतरतीब मल्टीप्लाई ना करने लगे, और दूसरा ये कि वो हमारी इम्यूनिटी बूस्ट करते रहते हैं। आजकल ये जो पैकेज फूड बहुत चल गया है, इसकी वजह से माइक्रोबायोटा कम होता जा रहा है और हमारी इम्यूनिटी कम होती जा रही है, और इस वजह से हमारा जो ह्यूमन सेल्स पे कंट्रोल है वो कम हो रहा है। और तीसरी बात कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट की। तो आजकल शहरों में एनवायरनमेंट ऐसा हो गया है जो नॉर्मल सेल्स की बजाय कैंसर सेल्स को फेवर करता है। मैंने बार्बर्ग इफेक्ट में बात की है कि कैंसर सेल्स को ऑक्सीजन नहीं चाहिए और ग्लूकोज ढेर सारा चाहिए, और यही हो गया है। शहरों से ऑक्सीजन गायब होती जा रही है। इतने सारे लोग, इतनी सारी कारें कि ऑक्सीजन का लेवल लगातार कम हो रहा है। और ये और ख़तरनाक लेवल पे हो जाता है अगर हम एसी में रह रहे हों। तो एसी में रहने से वही की वही हवा घूमती रहती है।
ग्लूकोज़ के साथ ऐसा ही हो रहा है कि हमारे खाने में ग्लूकोज़ बहुत बढ़ गया है। गेहूँ, चावल, आलू, केले, सेब, आम, अंगूर सब कुछ फुल ऑफ ग्लूकोज़ है। तो इस वजह से माहौल ऐसा है कि वो हमारी नॉर्मल सेल्स की ग्रोथ के बजाय कैंसर सेल्स की ग्रोथ को सपोर्ट करता है। आप ये मान के चलिए कि एक ऑल आउट या गुड नाइट लगे हुए एयर कंडीशनड कमरे में टीवी देखता हुआ, फ्रूटी पीता हुआ, चिप्स खाता हुआ साफ़ सुथरा बच्चा एक बहुत ही इजी टारगेट है कैंसर के लिए।